हेलो फ्रेंड्स, मैं लता। आप सभी ने अकबर और बीरबल की कहानियाँ बहुत सुनी होंगी। उन्हीं में से एक कहानी है व्यापारी की बेईमानी। आइए कहानी की ओर चलते हैं। अकबर के राज्य में एक बर्तनों का व्यापारी था। वह बहुत ही बेईमान था। बादशाह उसकी शिकायतें सुन सुनकर परेशान हो चुके थे। बादशाह ने बीरबल से कहा कि तुम शीघ्र पता लगाओ, क्या वास्तव में यह व्यापारी ठगी है? क्या वास्तव में यह व्यापारी बेईमान है? मामले की छानबीन करने पर बीरबल को पता चला कि वह व्यापारी वास्तव में बेईमान है। बीरबल ने उसे सबक सिखाने का निश्चय कर लिया। एक दिन बीरबल व्यापारी के पास गया और दो तीन दिन के लिए पतीले किराए पर ले आया। जब बीरबल पतीले लौटाने गया तो एक छोटा पतीला और अपने साथ ले गया। तीनों पतीले व्यापारी को देते हुए कहने लगा, जनाब, तुम्हारे दोनों पतीलों ने एक छोटे पतीले को जन्म दिया है, इसलिए यह तुम्हारा है, आप इसे रख लीजिए। व्यापारी लालची था, उसने खुश होकर तीनों पतीले रख लिए। कुछ दिन बाद व्यापारी के पास जाकर बीरबल एक बड़ा पतीला किराए पर ले आया। बीरबल दो दिनों बाद व्यापारी के पास खाली हाथ चला गया। बीरबल को खाली हाथ देखकर व्यापारी बोला, पतीला कहाँ है? जनाब, आपके पतीले की मृत्यु हो गई है, बीरबल ने कहा। क्या कह रहे हो, पतीला भी कभी मरता है क्या? व्यापारी बोला। बड़े ही शांत स्वभाव से बीरबल बोला, जब बड़ा पतीला छोटे पतीले को जन्म दे सकता है तो पतीला मर क्यों नहीं सकता? व्यापारी बीरबल की सारी बातें समझ गया और उसने वादा किया कि भविष्य में वह कभी बेईमानी नहीं करेगा। इसके बाद व्यापारी ने बेईमानी करना छोड़ दिया। अब बादशाह के पास व्यापारी की कोई शिकायतें भी नहीं आती हैं। बीरबल की चतुराई और बुद्धिमानी की बहुत प्रशंसा की गई। धन्यवाद दोस्तों।